हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड फाइनली दोस्तों, जिस चीज़ का हम लोग इंतजार कर रहे थे कि कभी ना कभी ये कंपनी बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे CRASH होने वाली है, फाइनली आज हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं ऑफिशियली हम लोग को कंपनी ज़बरदस्त CRASH होते हुए देखने को मिल चुकी है। पूरे बाजार में यहाँ पे हम लोगों ने देखा कंपनी का स्टॉक लगभग 18 से 20% हम लोग को CRASH होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जिसमें सबसे ज़्यादा नुकसान अगर हम लोग कहें तो प्रमोटर का है एंड उसके बाद रिटेल इन्वेस्टर आप लोग ज़रूर यहाँ पे बोल सकते हो। हालांकि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो जिन भी पर्सन को इस कंपनी में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, मुझे ऐसा लगता है वो उनकी खुद की गलती यहाँ पे होनी चाहिए, क्योंकि कंपनी किसी भी वे से यहाँ पे फंडामेंटली स्ट्रांग नज़र नहीं आ रही थी। ऑडिटर ने भी वार्न किया था, मैंने खुद आप लोगों के लिए इतने वीडियोस बनाए, मैं आप लोगों को दिखा दूंगा कि वार्निंग से रिलेटेड क्लियर चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे देखी थी। एंड फाइनली आज के दिन ये कंपनी CRASH होते हुए देखने को मिली है। अगेन कहना चाहूँगा, ऐसी कंपनी से हम लोग कभी भी निवेश नहीं करते हैं। एंड यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि ये कंपनी हमारे पोर्टफोलियो में नहीं रहेगी, बट स्टिल मैं आप लोगों को ये यही रिक्वेस्ट करूंगा, इन चीज़ों को पूरी तरीके से समझिए, स्टडी कीजिए, क्योंकि कोई भी कंपनी डूबती क्यों है या फिर नीचे CRASH क्यों हो जाती है, इसके पीछे कोई ना कोई तो कारण होगा। एंड क्या अभी भी इस कंपनी में कोई उम्मीद बाकी है भी या नहीं, तो ये भी मैं आप लोगों को एक पॉइंट आपके सामने ज़रूर रखना चाहूँगा। सो इवन दो SHARE आपके पोर्टफोलियो में नहीं है, बट पूरा केस स्टडी हम लोगों को यहाँ पे अभी पढ़ना है, क्योंकि आगे जाके यही चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंटली आप लोगों को बाकी स्टॉक्स में भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं चलो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कौन से स्टॉक्स के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बात हो रही है वोडाफोन आइडिया। यस दोस्तों, वोडाफोन आइडिया फाइनली आप देख सकते हो 19% तक यहाँ पे हम लोग को CRASH होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। जैसे कि आप लोगों को पता है ये 10 रुपये के आसपास था एंड मेरा एक वीडियो भी था जहाँ पे मैंने आपको कहा था कि ये 50% CRASH हो सकता है। हालांकि ये मैं खुद की मेरी एनालिसिस नहीं थी, एक एक्सपर्ट ने भी बताया था। हालांकि वो कोई रॉकेट साइंस नहीं, क्योंकि इनके एक ऑडिटर ने ही ये चीज़ साफ साफ बताई थी कि इनका गोइंग कंसर्न खतरे में, गोइंग कंसर्न मतलब फोरसीबल फ्यूचर जो आगे भविष्य रहेगा उसमें ये कंपनी टिकना असंभव है, क्योंकि कंपनी की लायबिलिटी फिक्स है एंड आने वाला पैसा जो कि लायबिलिटी से बढ़कर होना चाहिए अगर सर्वाइव करना है तो, तो वो हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। इनफैक्ट कम होते हुए देखने को मिल रहा है, कस्टमर छूटते जा रहे हैं। सो ये किसी भी वे से हम लोगों को मतलब एक कमबैक वाला यहाँ पे कंपनी नज़र ही यहाँ पे नहीं आ रहा था। सो आज नहीं तो कल नहीं तो परसों हम लोग को ये चीज़ देखने को मिलने वाली थी, जो फाइनली आज हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। कितना डाउन हो चुका है वो आप खुद यहाँ पे देख सकते हो। और दोस्तों, जिस वीडियो की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, ये आप लोगों के सामने लगभग वो 15 से 16 मिनट का वीडियो था। आप देख सकते हैं यहाँ पे कब का था, एक महीने पहले। हालांकि उस वीडियो को रिस्पांस बहुत अच्छा आया था, 1.5 लाख के आसपास इस लोगों ने, क्योंकि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर को मैंने इस वीडियो में रिक्वेस्ट किया था कि इस वीडियो को अभी तक आपने कभी नहीं किसी वीडियो को शेयर किया होगा, इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो इसीलिए ये इतना संभव हो पाया कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर तक ये मतलब वीडियो जा पहुंचा था एंड उसके बाद बहुत सारे लोगों को इस वीडियो से थोड़ा बहुत यहाँ पे डिसीजन लेने के लिए हेल्प भी हो चुकी थी। सो ये स्टॉक 50% CRASH होगा, ये इससे रिलेटेड डाउट था, वो डाउट अभी हम लोग को क्लियर होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अगर आप चाहो तो इस वीडियो को भी डिटेल में पढ़ सकते हो, इसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ, इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि उस वीडियो में मैंने आप लोगों को डिटेल में बताया था कि क्या सबसे बड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम है एंड अभी आज के दिन इतना क्यों गिरा है, तो वो भी अभी हम लोग को यहाँ पे देखना है, वो तो इससे भी बड़ी मेजर वजह है। सो चलिए अभी उसके ऊपर जंप कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं आर्टिकल के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग ज़्यादा, अ, डिटेल में नहीं जाएंगे, बहुत ही टू द पॉइंट यहाँ पे मैं बात करूंगा। सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है वोडाफोन एंड आइडिया ये एक्चुअल में पहले अलग-अलग कंपनी हम लोग को देखने को मिलती थी। वोडाफोन ये विदेश की अगर मैं टेलीकॉम की बात करूँ, एक वोडाफोन बहुत बड़ा ग्रुप है, विदेश में बहुत टॉप 10 में भी आने वाली कंपनी आप कह सकते हैं अगर टेलीकॉम की। अगर हम लोग बाकी इसमें बात करें तो इंडिया में तो इनका मतलब बिजनेस अच्छा नहीं चला। सो आप लोगों को यहाँ पे पता है वोडाफोन एंड आइडिया इन दोनों ने यहाँ पे मर्जर किया था, एक साथ यहाँ पे आए थे। एंड मैं आप लोगों को ये भी कहना चाहूँगा कि ये दोनों कंपनियाँ एक साथ यहाँ पे आए थे बाकी टेलीकॉम को कम्पीट करने के लिए। तभी भी मेरा एक वीडियो है, बहुत ही पुराना वीडियो है, जो कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, 2 साल पुराना ये वीडियो है, जहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया था कि इन दोनों का मर्जर तो है, एक दूसरे के साथ ये हाथ तो मिला रहे, बट एक झूठी बातों से सावधान रहिए। आपको पता है कि रिटेल इन्वेस्टर को फंसाने के लिए ऐसी बातें बोली जाती है कि अब ये 1000 भागेगा, 4000 भागेगा, तो ऐसी कोई बात नहीं होती है। वो 1000 क्या, वो 10,000 भी भाग सकता है, बट कंपनी का परफॉर्मेंस दिखना चाहिए। कंपनी का परफॉर्मेंस नहीं है, सिर्फ हाथ मिला रहे तो कुछ भी होने वाला नहीं था। एंड अभी आप लोग देख सकते हो कि ये कंपनी हम लोग को कैसे CRASH होते हुए देखने को मिल रही है। तभी भी ये स्टॉक 50 रुपये के आसपास तो चल ही रहा था, आज तो 5 रुपये के आसपास यहाँ पे आ चुका है। अगर आपको चाहिए ये वाला वीडियो भी तो इसका लिंक भी मैं ऊपर आई बटन पे देने की कोशिश करूँगा। मेन मकसद यही है लिंक प्रोवाइड करने का कि जाकर वीडियोस को डिटेल में स्टडी कीजिएगा कि क्यों क्या प्रॉब्लम हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो, चलिए अभी हम लोग आ जाते हैं वापस यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर, जो कि आप लोग अभी यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो। तो प्रॉब्लम क्या है, जैसे मैंने कहा कि वोडाफोन एंड आइडिया ये दोनों ने यहाँ पे हाथ मिलाया था कि एक साथ ये बिजनेस करेंगे। एंड जैसे आप लोगों को पता है वोडाफोन की पेरेंट कंपनी, मतलब ये जो वोडाफोन आइडिया है उसकी बाप कंपनी हम लोग जो बोलते हैं ना parent company, holding company, so इनसे उम्मीद यहाँ पे रखे हुए थे कि शायद से अभी ये वोडाफोन आइडिया जो लगातार यहाँ पे डूब रहा है तो शायद से वोडाफोन की जो पेरेंट कंपनी है वो क्या करेंगे, यहाँ पे इसमें पैसा डालेंगे। पर दोस्तों फाइनली ऑफिशियली यहाँ पे स्टेटमेंट यहाँ पे आ चुका है। एंड किसका, जो वोडाफोन के जो पेरेंट ग्रुप होल्डिंग कंपनी उनके जो सीईओ है, यस, उन्होंने यहाँ पे साफ-साफ बता दिया है कि उनका ऐसा कोई भी प्लान नहीं है कि लॉस मेकिंग जो कंपनी है वोडाफोन आइडिया उसमें यहाँ पे वो पैसा इन्फ्यूज़ करे, मतलब पैसे को इन्वेस्ट करे। सो, अगर एक कंपनी के ओनर ही हम लोग कह सकते हैं वही अगर अपने प-, कंपनी में सब्सिडरीज में यहाँ पे पैसा लगाना नहीं चाहते हैं, सो बात ही ख़त्म हो गई, राइट।
मतलब खुद के ही कंपनी में अगर कोई पैसा नहीं लगाना चाह रहा है तो फिर दुनिया भर के लोग क्यों लगाए। सो ये मतलब आप कह सकते हैं यहाँ पे एक टाइप का फुल स्टॉप ही हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। उसी के साथ साथ उन्होंने यहाँ पे थोड़ी सी ऐसी भी बातें की है जो कि हम लोग कह सकते हैं उसका एज सच कोई फ़ायदा यहाँ पे नहीं रहेगा। जैसे कि अगर हम लोग बात करें, आप देख सकते हो ये सारी बातें उनके सीईओ ने ही कही है। उन्होंने ये कहा है कि उनको यहाँ पे पता है कि फ़िलहाल की सिचुएशन कितनी ज़बरदस्त नेगेटिव है वोडाफोन आइडिया के लिए। एंड जो ये वोडाफोन ग्रुप की अगर हम लोग बात करें, जो भी उनसे मदद हो सके, प्रैक्टिकल सपोर्ट हो सके, वो हम लोग ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। बट हम लोग एक क्लियर स्टेटमेंट देना चाहते हैं कि हम लोग यहाँ पे कोई भी एडिशनल इक्विटी इस कंपनी में निवेश करने वाले नहीं है। तो फिर मतलब कि कोई बात बनती ही नहीं है, राइट। मतलब अभी वोडाफोन आइडिया को सर्वाइवल के लिए एक ही चीज़ चाहिए था एंड वो था यहाँ पे पैसा। मतलब उसमें कोई तो पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट करे, कैपिटल इन्वेस्ट करे, फंड रेजिंग की बात हम लोग देखते थे। अगर वही नहीं हो रही है तो फिर बाकी मदद की तो कोई ज़रूरत यहाँ पे है ही नहीं। एंड वही चीज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। उसी के साथ साथ एक और हम लोगों को चीज़ बीच में देखने को यहाँ पे मिली थी, कल या परसों मैंने ये भी न्यूज़ कवर की थी कि कुमार मंगलम बिरला, आप सभी लोगों को पता है, उन्होंने यहाँ पे ऑफर किया था कि वो अपना स्टेक यहाँ पे बेचने के लिए तैयार है एंड कंट्रोलिंग स्टेक भी यहाँ पे सरकार के हाथ में देने के लिए तैयार है। एंड इससे रिलेटेड जब सवाल पूछा गया यूके बेस्ड जो पेरेंट कंपनी है वोडाफोन, तो उन्होंने इससे रिलेटेड कोई भी रिस्पॉन्ड नहीं दिया। सो डेफिनेटली ये अच्छे संकेत नहीं है, अनसर्टेनिटीज बढ़ती ही जा रही है। एंड उसी के साथ साथ एक और अनसर्टेनिटी ऑलरेडी है एंड वो है एजीआर के लायबिलिटी से रिलेटेड। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि बहुत सारे इन्वेस्टर वोडाफोन आइडिया में इसीलिए पैसा नहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं क्योंकि there is an absence of clarity on the AGR liability. कितना पैसा है वो पता नहीं है, बार बार ये कोर्ट में अपील करते हैं। हालांकि कोर्ट ने साफ बता दिया कि इसमें कोई चेंजेस होने वाले नहीं है एंड जो आप लोगों को पे करने के लिए बोला है, डेफर्ड करके बोला है कि 10 साल में आपको यहाँ पे पे करना है, उतनी लायबिलिटी फिक्स है, कोई भी चेंजेस होने वाले नहीं है। सो इसमें मुझे नहीं लगता कोई अनसर्टेनिटी वाली यहाँ पे बात है जो कि जिस तरीके से यहाँ पे प्रेजेंट की जा रही है। सो डेफिनेटली यहाँ पे मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों कि यहाँ पे आखिरी अभी ऑप्शन अगर वोडाफोन आइडिया में कोई है, वोडाफोन आइडिया को अगर कोई बचा सकता है तो वह है गवर्नमेंट, अन्यथा ये कंपनी कोलैप्स होने से यहाँ पे अभी बहुत दूर नहीं है, राइट। सो क्या सरकार यहाँ पे इस लॉस मेकिंग कंपनी में क्या हिस्सेदारी खरीदेगी? इसका चांसेस भी मुझे बहुत ही रेयर लग रहा है क्योंकि सबसे मेन प्रॉब्लम यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि एजीआर ड्यूज़ भी है एंड यहाँ पे फ़ायदा भी क्या है क्योंकि इनके जो कॉम्पिटिटर्स है वो आप सभी लोगों को पता है, एयरटेल की बात करें या फिर जियो की बात करें, एक टाइप ऑफ मोनोपोली इन दोनों की ज़बरदस्त कैप्चर करके रखा हुआ है। सो इतना ईजी भी नहीं होगा, या फिर हम कह सकते हैं कि ऐसे कंपनी को खरीद कर सरकार को फ़ायदा क्या होगा? सरकार खुद अपना स्टेक अलग-अलग इससे बेच के पैसा जुटा रही है, तो ऐसा लॉस मेकिंग कंपनी क्या वो खरीदना पसंद करेगी? ये तो जवाब सरकार ही यहाँ पे दे सकता है। सो, यहाँ पे चेक करेंगे अभी यहाँ पे फ्यूचर में होता क्या है, बट अभी हम लोगों को फिलहाल आज की जो ज़बरदस्त CRASH है उसके पीछे का रीज़न यही है कि उनके सीईओ ने ही मना कर दिया कि हम लोग वोडाफोन आइडिया कि जो उनकी ये जो सब्सिडरी है इंडियन की, अगर हम लोग बात करें इंडियन कंपनी, तो वहाँ पे वो पैसा नहीं डालने वाले, क्योंकि ये बार बार न्यूज़ आ रही थी कि शायद से वोडाफोन पैसा डाल दे, वोडाफोन पैसा डाल दे, जो उनकी पेरेंट कंपनी है वो पैसा डाल दे, थोड़ा बहुत पैसा डाल दे, कुछ भी नहीं। उन्होंने क्लियरली ये स्टेटमेंट कहा है कि हम लोग बाकी जो भी मदद हो सके करने के लिए तैयार है, बट कैपिटल नहीं डालेंगे। सो बात ही खत्म हो गया, वही जो चीज़ चाहिए वही नहीं मिलेगी तो फिर फ़ायदा क्या है बाकी चीज़ का। एंड वही रीज़न आज आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। देन अगर हम लोग बात करें, इससे रिलेटेड भी एक क्लियर वीडियो यहाँ पे आ चुका था, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया था कि यहाँ पे ऑलरेडी हम लोगों को एक बहुत बड़ा संकेत देखने को मिला था, जो 50% CRASH होने वाली जो मैंने बात की थी वो आप लोगों को इसी पॉइंट के ऊपर लेके हम लोगों ने उस बात मतलब वीडियो में बात की थी कि वोडाफोन आइडिया के जो ऑडिटर है उन्होंने ही कंसर्न रेज किया था कि इनका गोइंग कंसर्न क्या है, खतरे में है, मतलब डाउट है। अगर किसी भी कंपनी के गोइंग कंसर्न के ऊपर ऑडिटर लिख देता है रिपोर्ट में कि उसको डाउट है, uncertainty regarding the going concern, so definitely ऐसे कंपनी से दूर ही रहना होता है। सर हमारे पास अच्छे खासे स्टॉक है क्या, उसमें भी आएगा? ऐसे किसी भी स्टॉक में नहीं होता है जो कंपनी बहुत ज़्यादा कर्जे में डूबी हुई है, जो कंपनी कैश फ्लो अच्छा नहीं जनरेट कर पा रही है, जिसका लगातार लॉस हो रहा है, या फिर आप बहुत ही ईजी भाषा में बोल दो एक कंपनी पेनी स्टॉक ही बन चुकी है। सो ऐसे कंपनीज में ही आप लोगों को गोइंग कंसर्न खतरे में देखने को मिलेगा। गोइंग कंसर्न मतलब क्या, बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं, गोइंग कंसर्न मतलब एकदम बच्चों वाली भाषा में मैं बोल दूँ तो कंपनी भविष्य में चल पाएगी कि नहीं, यही है उसको गोइंग कंसर्न बोलते हैं। सो, अगर ऑडिटर ने यहाँ पे बोल दिया कि ये देखिए auditor raise the doubt over the going concern status, तो आप समझ सकते हो कि ऑडिट मतलब जो चीज़ों ने, जिन्होंने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक किया उन्होंने ही बोल दिया है, एंड इतने आसानी से ऑडिटर नहीं लिखते हैं, एंड अगर उन्होंने लिखा तो ऐसे कंपनी से तो मतलब भागने में ही समझदारी रहेगी, राइट। एंड वही चीज़ अभी हम लोग को होते हुए देखने को मिली है। सो, कोई भी पेनी स्टॉक भी खरीद रहे हो तो उसमें भी थोड़ा सा दिमाग लगाना चाहिए। अगर खास करके अगर किसी भी पेनी स्टॉक में ऑडिटर ये स्टेटमेंट लिख देते हैं ऑडिट रिपोर्ट में कि ये पैराग्राफ डाल देते हैं कि डाउट है कंपनी आगे नहीं चल पाएगी, तो ऐसे कंपनी में पैसा लगाना बेवकूफ़ी भी साबित हो सकता है। ऑल्दो हम लोग पेनी स्टॉक में ज़्यादा पैसा नहीं लगाते, सीखने के लिए कुछ पेनी स्टॉक हम लोग ज़रूर देखते हैं, पर अगर आप बहुत ज़्यादा पैसा लगा दोगे तो एक और एक लेसन हम लोग को यहाँ पे सीखने को यहाँ पे और देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, यहाँ पे जो रीज़न था वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। एक हम लोग राहत वाली बात थोड़ी सी बोल सकते हैं जो कि गलत वे में मत ले लेना, बट आप देख सकते हो कि यहाँ पे पब्लिक चेक कर सकते हो यहाँ पे कि 2018 की मैं बात करूँ तो पब्लिक यहाँ पे 10% थी एंड ऐसे गिरने वाली कंपनी में पब्लिक का हिस्सा डबल हो चुका है। हम मतलब जैसे मैंने कहा कि गलत वे में मत ले लेना, बट थोड़ा बहुत हम कह सकते कि प्रमोटर यहाँ पे इस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी पकड़ कर बैठे हुए थे, इसलिए ज़्यादा पब्लिक यहाँ पे नहीं डूबी है। यूजुअली आप लोगों ने देखा होगा प्रमोटर खुद भाग जाते हैं एंड ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा कौन खरीदता है, पब्लिक खरीदता है, क्योंकि सस्ता मिल रहा है तो उठा लो माल। आज भी पब्लिक क्या करेगी, public in the sense retail investor इसमें आ जाते हैं, जंप कर बाइंग करेंगे, अरे 5 रुपए में मिल रहा है खरीद लो, एक ज़माने में सोप का था, इतना इजी नहीं है। ये कंपनी चलेगी कि नहीं उसके ऊपर ही डाउट यहाँ पे चल रहा है, कंपनी के ओनर ही पैसा नहीं लगा रहे हैं।
आइडिया में जिनका स्टेक है सत्ताईस परसेंट का, वो खुद बेचकर निकलना चाह रहे हैं। सो, ऐसे कंपनी में कोई भविष्य नहीं है। बट स्टिल मैं आपको कहना चाहूँगा, अभी ये बाईस परसेंट है ना, चेक कर लेना नेक्स्ट क्वार्टर में ये बाईस परसेंट से ज़्यादा रहेगा। ये सबसे बड़ी हार है रिटेल इन्वेस्टर की। हम कह सकते हैं कि बिना जाने बिना सोचे ऐसे कंपनी में पैसा लगाना, एंड बाद में कंक्लूजन क्या आएगा कि स्टॉक मार्केट पैसा खींच के लेता है, स्टॉक मार्केट एक स्कैम है, स्टॉक मार्केट में पैसा नहीं बनता है। ऐसे सस्ते स्टॉक में आप लोगों ने डायरेक्टली बिना सोचे पैसा लगाओगे तो नुकसान आप ही का यहाँ पे होने वाले हैं। अच्छे स्टॉक कैसे भागते हैं आप सभी लोगों ने यहाँ पे देखा हुआ है। सो अगेन रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगा कि आपके जितने भी दोस्त, रिश्तेदार, रिलेटिव्स जो भी मार्केट में बिल्कुल नए हैं उनके पास ये वीडियो ज़रूर पहुँचा देना, कि उनको बोल देना कि वोडाफोन आइडिया मैं एज अ इन्वेस्टमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, शेयर होल्डिंग की बात कर रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे स्टेक खरीदने जाओगे तो कृपया ऐसे स्टॉक से दूर रहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से हम लोग को CRASH देखने को यहाँ पे मिला है। सो, जितना हो सके प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। एंड वापस कह रहा हूँ दोस्तों कि यहाँ पे निवेश करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा वो पाँच छः सात दस वापस हो सकता है। सो डबल पैसा हो जाएगा, इसीलिए मैं वापस पैसा लगा दूंगा। बेवकूफ़ी वाला डिसीजन यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ऐसा बिल्कुल भी उस कैटेगरी में एटलीस्ट आप तो मत आना, इतना ही मैं आप लोगों को यहाँ पे कह सकता हूँ। सो फाइनली जो होना था अभी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। जो लिंक मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किए पुराने वीडियोस की, उनको भी अगर आप लोग गो थ्रू कर लोगे तो ये भी चीज़ें समझ में आएगी। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो इसी सैटरडे हम लोगों ने वीडियो सीखा था कौन से चैनल के ऊपर, STOCK MARKETCLASSES, तो इसलिए कह रहा हूँ इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना। ये देखिए आज मतलब चार दिन पहले इसी टॉपिक के ऊपर बात हुई थी कि सिर्फ इस एक कारण से आपके शेयर जोरदार CRASH हो सकते हैं एंड आपकी कंपनी भी यहाँ पे डूब सकती है। उसका एक और बेस्ट एग्जांपल हम लोग को आज ही देखने को यहाँ पे मिला है। इस वीडियो में जो बातें मैंने आपको बताई थी एक बार टैली करके देख लेना, आपको वही इंडिकेशंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को भी नहीं देखा है, इस वीडियो को भी देख लेना। अगर आपने जिन जिन लोगों ने इस वीडियो को देखा है ऑब्वियसली उनके शेयर्स आगे मतलब CRASH तो नहीं होंगे, मतलब उस कंपनी में वो जाएंगे ही नहीं। सो इसका भी लिंक मैं आप लोगों को ऊपर आई बटन पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। इन सारी वीडियोस को ज़रूर रिवाइज करना, आपका पोर्टफोलियो सुरक्षित रह सकता है। सो आई होप आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।